सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहले न्यूस पाने के लिए घंटे को ज़रूर दबाए ये बिल्कुल प्रीड है मारुती सुजुकी ने हाली में MPV सेग्मेंट में मारुती एक्सल सिक्स को पेश किया था अगर आप भी इस MPV को खरीदने का मन बना रहे है लेकिन समझ नहीं पा रहे है कि ये कार आपके लिए खरीदने में फाइदेमद है या नहीं इसलिए आज हम आपको मारुती एक्सल सिक्स की कुछ ऐसी बाते बताएंगे जो इस कार को खास बनाती है स्टैंडर्ड फीचर्स के अलावा इस कार में सेफटी फीचर्स का भी इसमें पूरा ध्यान रखा गया है नहीं एक्सल सिक्स में एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम यानि की ABS, इलेक्ट्रोनिक ब्रेक प्रूफ यानि की EBD और सीट बैल्ड रिमाइंडर हाई स्पीड वर्निंग अलर्ट और डूल एयर बैक्स, इलेक्ट्रोनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम और हील लोड फंक्शन जैसे शांदर फीचर्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिल जाएंगे, नई एक्सल सिक्स मारूती सुजुकी की प्रीम MPV में आती है, और ये सुजुकी के फिफ्ट जनरेशन हार्ट टेक प्लैटफॉर्म पर बेजड है, ब्लैक इंस्ट्रोनिक इसके लिए रियर लु अच्छी दिखती है, अगर हम बात करें इसके इंजन स्पेसिफिगेशन की, तो नई एक्सल सिक्स में आपको 1400 सीसी का BS6 पेट्रोल इंजन मिल जाएगा, जो की 70 किलो वाट की पावर और 138 एनम का टॉक देता है, इसके अलावा इसमें 5 स्पीट मैनियल और 4 स्पीट 30 किलोमेटर का माईलेस दे सकती है, एक्सल सिक्स को सीटी का कार बोलत जाएगा, जो गलत नहीं है, दरसल 80 से 1000 किलोमेटर और की रफतार में इसकी स्टेविलिटी रोड पर भैता रही है, जबकि 120 और 130 किलोमेटर पर भी इंजन रिस्पॉंस अच्छा रहा है, लेकिन फिर क कैसे लगी, क्या आप इसको खरीदेंगे, अपनी रहा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बिना लाइक करें इस वीडियो को मत जाएगा दोस्तों आप एक लाइक चैनल को बहुत सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना हो स तक हम आदमी तक शेयर करें, तो मिद्ध अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों